आज हम बनाएंगे साबूदाने की पूरी और पराठे। साबूदाने को ड्राई रोस्ट करेंगे, ठंडा करेंगे और पीसेंगे, गर्म नहीं पीसेंगे, नहीं तो ये चिपक जाएगा। यहीं पर ऐड कर देंगे बॉयल ग्रेटेड आलू। Then इसमें ऐड करेंगे जीरा, कुटी अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में काली मिर्ची पाउडर और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा पानी स्प्रिंकल करके सेमी सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब हाथों पर ऑयल लगाएं, गोल गोल पूरी बनाएं। किनारे से पूरी कटी फटी लगती है तो इस तरह से कटोरी से काट कर इन्हें गोल बनाएं और फ्राई करें टिल गोल्डन कलर आने तक। अलट पलट करके हमने ये क्रिस्पी सी पूरी रेडी कर ली है और अब बनाएंगे पराठे। तवे पर ऑयल लगाकर पराठे डालकर अलट पलट करके नॉर्मल पराठे की तरह हमने इनको सेक लिया है। लीजिए साबूदाने की हल्की फुल्की मसाला पूरी और पराठे बनकर तैयार हैं। इन्हें आप किसी भी सॉस या चटनी के साथ खाएं। अगर आपने मेरी वीडियो को ध्यान से देखा है तो बताइए थर्ड इंग्रेडिएंट मैंने क्या डाला है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।